दोस्तों, Karwa Chauth आने वाला है तो सबसे पहले हमारी सभी सखियों को Karwa Chauth की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ Karwa Chauth special सरगी के लिए सेवई की खीर की रेसिपी। ये खाने में जितनी टेस्टी लगती है उतनी ही हेल्दी भी होती है। अगर आप इसे खाएंगे तो यह आपको दिन भर एनर्जेटिक रखेगी, भूख भी कम लगेगी और प्यास भी कम लगेगी। तो दोस्तों, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं नीलम और neelam's kitchen food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए फटाफट से एक खीर बनाना स्टार्ट करते हैं। सरगी वाली खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। तो इसके लिए मैंने गरम पैन में एक छोटा चम्मच देसी घी डाल दिया है। घी को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए और यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। और घी के गरम होते ही इसमें दस बारह कटे हुए काजू डाल दीजिए, दस बारह कटे हुए बादाम डाल दीजिए और बारह से पंद्रह कटे हुए पिस्ता डाल दीजिए। अब हमें करना क्या है, ड्राई फ्रूट्स को लो टू मीडियम फ्लेम पर तकरीबन दो मिनट भून लेना है। हमें ड्राई फ्रूट्स का बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा सौटे करना है। घी में हल्का सा रोस्ट करने से क्या होता है कि इसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि दो मिनट में ड्राई फ्रूट्स बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इन्हें पैन से निकाल लेते हैं और इन्हें साइड में रख देते हैं। सेम पैन में एक छोटा चम्मच देसी घी और डाल देते हैं। घी को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। और मैंने यहाँ पर सेवई की खीर बनाने के लिए एक कप पतली वाली सेवइयाँ ली हैं। ये मार्केट में इजीली मिल जाती हैं। अगर आपके पास इस तरह से पतली वाली सेवई नहीं है तो जो मार्केट में वर्मिसिली आती है उससे भी ये खीर बना सकते हैं। घी गर्म हो गया है तो अब हम इन्हें पैन में इस तरह से तोड़कर डाल देते हैं। ये जो पतली वाली सिमई होती है ना, इससे खीर बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अब हमें सिमई को लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए भून लेना है, क्योंकि जो ये मार्केट वाली सिमई होती है ये हल्की सी रोस्टेड होती है, लेकिन जब हम इसे घी के साथ एक मिनट के लिए भूनते हैं तो इसकी खीर और भी टेस्टी बनती है। तो हमने सेवई को एक मिनट भून लिया है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से भुन गई है। हमें सेवई को बहुत ज़्यादा डार्क भी नहीं करना है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सेवई को अभी एक साइड रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पर खीर बनाने के लिए एक लीटर फुल फैट दूध लिया है। आपके यहाँ जो भी नॉर्मल दूध आता है उससे भी ये खीर बना सकते हैं। अभी मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा है और जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। अब यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और दूध को लो टू मीडियम फ्लेम पर तकरीबन दस मिनट के लिए पका लेंगे। इसमें से तकरीबन थर्टी परसेंट दूध हमें रिड्यूस करना है। दस मिनट में दूध हल्का सा गाढ़ा हो जाता है।
तो ये देखिए, दूध को मैंने तकरीबन 10 मिनट पका लिया है और आप देख सकते हैं कि दूध पहले से हल्का सा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें ये सिमई डाल देंगे जो हमने भून कर रखी हैं और इसे कंटिन्यू चलाते हुए तकरीबन तीन से चार मिनट पका लेना है। और ये जो पतली वाली सिमई है ना, बहुत जल्दी पक जाती है। पाँच मिनट में खीर बनकर तैयार हो जाती है। दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे खीर गाढ़ी होने लगेगी। और मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। तो मैंने खीर को अभी तीन मिनट पका लिया है। अब हम इस स्टेज पर इसमें चीनी डालेंगे। तो मैं इसमें आधा कप चीनी ऐड कर रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। चीनी डालने के बाद खीर को हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो मैंने खीर को दो मिनट और पका लिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हैं, एकदम परफेक्ट है। अब हम इसमें ये ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे जो हमने भून कर रखे हैं। थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे। इसमें ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से कोई भी ऐड कर सकते हैं। तो बस ये हमारी खीर बनकर तैयार है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए। अभी आपको ये खीर पतली दिख रही होगी, पर जब ये ठंडी हो जाएगी तब ये हल्की सी गाढ़ी हो जाएगी। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और खीर को 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि खीर हल्की सी गाढ़ी हो गई है और एकदम परफेक्ट खीर बनकर तैयार हुई है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार खीर बनकर तैयार हुई है। आप इस खीर को गर्म खाना चाहें या फिर ठंडा, ये आपकी चॉइस है। आपको जैसे भी पसंद हो वैसे आप इस खीर को खा सकते हैं। ये खीर ना आप फ्रिज में एक घंटे के लिए रख दीजिए और इसे ठंडा ठंडा खाइए, बहुत टेस्टी लगेगी। रोस्ट किए हुए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने बचा लिए थे, तो मैंने ये ड्राई फ्रूट्स खीर के ऊपर डाल दिए हैं। इससे हमारी खीर देखने में बहुत बढ़िया लगेगी। तो दोस्तों, इस तरह से Karwa Chauth पर सरगी के लिए ये सेवई की खीर बनाकर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये खीर कैसी लगी। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.